Books that speak में आप सभी का स्वागत है। आज कुछ एक अलग कहानी है। अलग इसलिए हमारा channel है Books That Speak, यानी कि किताबों के बारे में, और आज मैं ऐसे लड़की की कहानी सुनाने वाली हूँ जो किताबों से सख्त नफरत करती थी। हम्म। तो चलिए सुनते हैं कहानी Ek Ladki jise kitabo se nafarat thee। ये कहानी लिखी है Manjusha Paavgi ने। इस कहानी का हिंदी में अनुवाद किया है Shri Arvind Gupta ने और ये कहानी का प्रकाशन किया है Bharat Gyaan Vigyaan Samiti ने। कहानी का वाचन Asawari Doshi। तो चलिए मिलते हैं ऐसी लड़की से जिसे किताबों से नफरत थी। एक लड़की थी जिसका नाम था Meena. अगर आप किसी पुरानी संस्कृत की किताब में Meena के मायने खोजेंगे तो आप पाएंगे कि Meena का मतलब मछली होता है। पर Meena को इसके बारे में कुछ पता ही नहीं था, क्योंकि वो किताबें कभी पढ़ती ही नहीं थी। Meena को किताबें पढ़ने से नफरत थी। किताबें हमेशा बीच में अड़ंगा डालती है, वो कहती। शायद उसकी बात ठीक थी, क्योंकि उसके घर में हर जगह किताबें ही किताबें थी। उसके घर में किताबें न केवल बुकशेल्फ और मेजों पर थी, बल्कि उन सभी जगहों पर भी थी जहां उन्हें नहीं होना चाहिए। जहां देखो वही किताबें, हर दराज में किताबें, हर अलमारी में किताबें, सोफे पर किताबें, सीढ़ियों पर किताबें, यहां तक कि आग जलाने वाली जगह पर भी किताबें, कुर्सियों पर किताबों के ढेर। एक बात और परेशान करने वाली थी, Meena के माता-पिता रोजाना और नई-नई किताबें लाते थे। वे किताबें खरीदते, दोस्तों से मांगते, लाइब्रेरी से लाते। वे हर समय नाश्ते, दोपहर के खाने और रात के भोजन के समय भी किताबें पढ़ते। पर जब कभी भी वे Meena से पूछते कि क्या वो कोई किताब पढ़ेगी, तो वो अपने पैर पटकते हुए चिल्लाती, मुझे किताबों से नफरत है। और जब कभी उसके माता-पिता उसे किताबें पढ़कर सुनाने की कोशिश करते तो वो दोनों हथेलियों से अपने कान बंद कर लेती और जोर से चीखती, मुझे किताबों से नफरत है।
शायद पूरी दुनिया में एक और ऐसा जीव था जिसे Meena से भी ज़्यादा किताबों से नफरत थी, और वो थी Meena की बिल्ली मैक्स। जब मैक्स बहुत छोटी थी ना, तो एक दफा उसकी पूंछ पर एक भारी भरकम एटलास गिर गई थी। एटलास खबर है ना, ज्योग्राफी की एटलास जिसमें सब नक्शे नक्शे दिए होते हैं। हाँ वही। इससे मैक्स की पूंछ का सिरा मुड़ गया था। उस दिन से मैक्स ने कसम खाई थी, अब वो किताबों के ढेर के ऊपर ही बैठती, नीचे कभी नहीं। एक दिन Meena ने सुबह वॉश बेसिन में से किताबों को बाहर निकालकर मंजन कुल्ला किया। फिर वो किचन में जाकर अपने और मैक्स के लिए नाश्ता बनाने लगी। उसने पहले किताबों के ढेर की एक सीढ़ी बनाई और उस पर चढ़कर कॉर्नफ्लेक्स का डिब्बा उतारा। जब उसने फ्रिज खोला तो उसमें पत्रिकाएँ भरी थी। उसने उन्हें हटाकर अंदर से दूध निकाला। उसने कुछ दूध अपने कटोरे में और कुछ मैक्स के कटोरे में डाला। फिर वो चिल्लाई, मैक्स नाश्ता तैयार है। पर मैक्स नहीं आई। वो दोबारा चिल्लाई, मैक्स नाश्ता तैयार है। फिर भी मैक्स नहीं आई। कहाँ मर गई मैक्स? Meena सोचने लगी। उसने नहाने के टब के पीछे खोजा और फिर वॉशिंग मशीन के पीछे ढूंढा। उसने मैक्स को सीढ़ियों के नीचे और घड़ी के ऊपर खोजा। उसे हर जगह किताबें तो मिली, पर मैक्स गायब थी। फिर उसे दूर से ऐसी आवाज सुनाई पड़ी। Meena दौड़ती हुई डाइनिंग रूम में गई और वहाँ किताबों के सबसे ऊँचे टीले पर उसे मैक्स फंसी दिखाई पड़ी। इस ढेर में वो सब किताबें थी जिन्हें Meena के माता-पिता ने बड़े लाड प्यार से उसके लिए खास तौर पर खरीदा था, पर Meena ने उन्हें कभी खोला तक नहीं था। सबसे नीचे दबी थी बिना शब्दों वाली चित्रकथाएँ, जिन्हें उसके बचपन में खरीदा गया था। बीच में वर्णमाला सीखने और शिशु गीतों की किताबें थी, यानी कि नर्सरी राइम्स। पुस्तकों के टीले के सबसे ऊपर परियों और रोमांचक घटनाओं की कहानियाँ थी। सभी पुस्तकों पर धूल जमी थी। अब मैक्स, घबराओ नहीं, Meena ने बिल्ली को दिलासा दिलाते हुए कहा, मैं तुम्हें वहाँ से छुड़ा लूँगी।
फिर Meena उन पुस्तकों के टीले पर चढ़ने लगी, क्योंकि नीचे मोटी और जिल्द वाली किताबें थी, इसलिए उन पर चढ़ना आसान था। Meena को ये सीढ़ियां चढ़ने जैसा ही लगा, पर जब कविताओं की एक पेपर बैग पुस्तक पर पैर रखा तो अचानक उसका पैर फिसल गया। वो अपना संतुलन खो बैठी और तेजी से नीचे की ओर फिसली। धड़ाम! एक जोरदार धमाका हुआ। सारी किताबें इधर उधर उड़ने लगी। पहली बार किताबों की जिल्द खुली और उनके पन्ने पलटने लगे। जैसे ही किताबें गिरी, एक अजीब सी बात होने लगी। किताबों में से लोग और जानवर निकलने लगे और जमीन पर गिरने लगे। वे एक दूसरे पर गिरने लगे और इससे पुस्तकें और कुर्सियां भी इधर उधर लुढ़कने लगी। उनमें राजकुमार और राजकुमारियां थी, परियां और मेंढक थे। फिर कहीं से एक भेड़िया और तीन सुअर भी आ टपके। हम्टी डम्टी उड़ता हुआ मुंह के बल गिरा और उसके दो टुकड़े हो गए। उसके पीछे एक बूढ़ी औरत और बैंगनी रंग का जिराफ भी आया। इस बारात में हाथी, बादशाह, बौने, रंग बिरंगे पक्षी और अलग-अलग प्रजातियों के बंदर भी शामिल थे। पर सबसे ज्यादा भीड़ खरगोशों की थी। वे इधर उधर कूद रहे थे। जंगली खरगोश, सफेद खरगोश और ऊंची टोप पहने खरगोश। Meena उन सबके बीचों बीच बैठी थी। उसे हिलते डुलते हुए भी डर लग रहा था। मुझे तो लगता था कि किताबों में सिर्फ शब्द ही होते हैं, खरगोश नहीं, उसने कहा। और तभी कहीं से छह खरगोश उसकी ओर कूदते हुए आए। अब तो डाइनिंग रूम पहचान पाना भी मुश्किल था। सारे हाथी खाने की मेज पर एक पांव पर नाच रहे थे और अपनी सूंड पर प्लेट संतुलित करने की कोशिश कर रहे थे। बंदरों ने सारे पर्दे फाड़ डाले थे। वे कपड़े की पट्टियों से सिर पर पगड़ियां बांध रहे थे और सारे खरगोश मेज के पैर चबाने की कोशिश में लगे थे। हम्म, ये सब बंद करो, Meena चिल्लाई, वापस जाओ। परंतु कमरे में इतना शोर शराबा मचा था कि किसी को Meena की बात सुनाई ही नहीं पड़ी। फिर Meena ने पास के खरगोश की गर्दन पकड़कर उसे एक सचित्र कहानी की किताब में ठूसने की कोशिश की। इससे खरगोश इतना डर गया कि वो वहां से दुम दबाकर भागा। Meena ने जब दूसरी किताब खोली तो उसमें से चार बत्तखें उड़ती हुई बाहर निकली। Meena डर गई और उसने झट से किताब बंद कर दी।
इससे काम नहीं बनेगा, Meena ने कहा। मुझे तो ये भी नहीं पता कि कौन सा जानवर किस किताब में जाएगा। फिर उसने एक मिनट के लिए सोचा। अब मुझे समझ में आया, उसने कहा, मैं हर जानवर से जाकर पूछूँगी कि वो किस किताब में रहता है। Meena ने एक ऐसे जीव से पूछताछ शुरू की जिसे उसने पहले कभी देखा ही नहीं था। तुम कौन हो? Meena ने पूछा। अंग्रेजी का पहला अक्षर ए, आर्डवार्क, उस जानवर ने थोड़ा नाराजगी के साथ कहा और फिर वो पैर पटकता हुआ वर्णमाला वाली किताब में चला गया। Meena को एक भेड़िया दिखा जो डाइनिंग टेबल के नीचे बैठा सिसक रहा था। पूछने पर भेड़िए ने कहा, मैं अब कहाँ जाऊं? मुझे याद ही नहीं कि मैं किस किताब में से निकला था। रेड राइडिंग हुड या फिर तीन छोटे सुअर वाली पुस्तक में से। ये कहकर भेड़िए ने मेजपोश पर अपनी नाक पोंछी, पर Meena उस भेड़िए की कोई मदद नहीं कर पाई क्योंकि Meena ने कभी कहानियां पढ़ी ही नहीं थी। तभी Meena के दिमाग में एक बात आई। उसने पास रखी एक किताब उठाई और उसे जोर से पढ़ने लगी। बहुत पुरानी बात है, Meena ने पढ़ना शुरू किया। किसी दूर दराज के देश में धीरे धीरे सारे जानवरों ने कूदना, नाचना, शोरगुल मचाना बंद कर दिया। वे सब Meena के पास आकर कहानी सुनने लगे। जल्द ही सारे जानवर Meena के पास एक गोले में बैठ गए। अब Meena कहानी पढ़ रही थी और वे कहानी सुन रहे थे। जब Meena दूसरे पन्ने पर पहुंची तब गोले में बैठे सुअर तपाक से कूदकर बोले, ये तो हमारी कहानी है। वे चिल्लाए, ये तो हमारा पन्ना है, ये तो हमारी किताब है। फिर वे गोले में से सीधे Meena की गोद में कूदे और किताब में गायब हो गए। Meena ने झट से किताब बंद कर दी। उसे डर था कि कहीं सुअर वापस ना निकल आए। फिर उसने दूसरी किताब उठाई। धीरे धीरे करके Meena ने अपनी सारी किताबें पढ़ डाली और धीरे धीरे सारे जानवर अपनी सही पुस्तकों में वापस चले गए। अंत में कमरे में नीली जैकेट वाला केवल एक खरगोश ही बाकी बचा। अब Meena ने पीटर खरगोश वाली किताब उठाई।
कितना अच्छा हो अगर ये खरगोश मेरे पास रह जाए। बाकी सारे जानवरों के जाने के बाद Meena थोड़ा अकेलापन महसूस कर रही थी। वो छोटा सा खरगोश Meena के सामने डरा सहमा खड़ा था। भय से उसके पैर कांप रहे थे। वो भी अन्य जानवरों की तरह ही अपने घर वापस जाना चाहता था। फिर Meena ने आखिरी किताब को उठाकर खोला। किताब खुलते ही खरगोश ने छलांग लगाई और पलक झपकते ही पुस्तक में गायब हो गया। अब घर में शांति थी। मैक्स कुछ किताबों पर बैठी जीभ से अपना चेहरा चाट रही थी। Meena ने दुख भरी आवाज में कहा, अब मुझे उन खरगोशों को दोबारा देखने का कभी मौका नहीं मिलेगा। पर तभी उसे ध्यान आया कि वे सारी किताबें तो अभी भी उसके पास ही थी। फिर वो मुस्कुराने लगी। उस शाम जब Meena के माता-पिता वापस आए तो उन्हें अपनी आंखों पर यकीन नहीं हुआ। उन्होंने देखा कि सारे पर्दे फटे थे और बहुत सारे कप प्याले टूटे थे। उन्होंने देखा कि मेज के पैर भी कुतरे हुए थे। पर उन्हें सबसे बड़ा आश्चर्य ये देखकर हुआ कि Meena सारी किताबों के बीचों बीच बैठी थी और वो सच में एक किताब पढ़ रही थी। आप सुन रहे थे कहानी एक लड़की जिसे किताबों से नफरत थी, जिसकी लेखिका है Manjusha Paavgi, हिंदी में अनुवाद arvind gupta, कहानी का वाचन Asawari Doshi और कहानी का प्रकाशन Bharat Gyaan Vigyaan Samiti. आप ये कहानी सुन रहे थे booksthatspeak पर। धन्यवाद।